हालेलुया। प्रभु यीशु मसीह में मेरे सभी बहन भाइयों को जय मसीह की। आप सबका स्वागत है जीवित परमेश्वर की जीवित हजूरी में, जिसमें आने के बाद आपका जीवन कभी भी सेम नहीं रहता और आप परमेश्वर की आशीषों को अपने जीवन में लेते हैं। हमारी आज की इस वीडियो में हम परमेश्वर के पवित्र वचन को मेरी भविष्यवाणियों की पुस्तक में से पढ़ेंगे। ये सामर्थी वचन परमेश्वर के दास प्रेरित ankur narula जी के द्वारा लिखे गए हैं। इन पवित्र वचनों में पवित्र बाइबल के गहरे भेदों को बताया गया है और ये वचन पवित्र आत्मा की अगुवाई के द्वारा लिखे गए हैं। और हमारा ये विश्वास है कि जब आप इन पवित्र वचनों को सुनेंगे तो परमेश्वर का आत्मा इन वचनों के जरिए आपसे बात करेगा और आप अपने जीवन में अपनी टेस्टमनी को रिसीव करेंगे। तो पूरे विश्वास के साथ इन पवित्र वचनों को पूरा सुने। आज का सामर्थी वचन, परमेश्वर की सिद्ध व्यवस्था से पहचाने। जैसा कि परमेश्वर के पवित्र वचन याकूब एक अध्याय उसके 25 वचन में लिखा है, पर जो व्यक्ति स्वतंत्रता की सिद्ध व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है वे अपने काम में इसलिए आशीष पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं, पर वैसा ही काम करता है। मेरे प्रियो, जब आप पवित्र वचन को सुनकर बोलते हैं कि मैं आशीषित हूँ, फिर आप घर जाकर बोलते हैं कि मेरे पास पैसे नहीं है, मैं तो बहुत गरीब हूँ, क्योंकि वह वचन को सुनते हैं और भूल जाते हैं, अपना चेहरा देखते हैं और फिर भूल जाते हैं कि मैं कैसा था। अगर आप ये विश्वास करते हैं कि मैं आशीषित हूँ, तब आपके पास खाना नहीं है, तब भी आप बोलेंगे मैं आशीषित हूँ। आप अपने आप को आशीषित बोलते रहेंगे, तब स्वर्ग को भी वह आशीष आपके लिए खोलनी पड़ेगी। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल बताती है कि जो कोई स्वतंत्रता की सिद्ध व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है वह अपने कामों में आशीष पाएगा। परमेश्वर कहता है स्वतंत्रता की सिद्ध व्यवस्था है, यानी आजादी की व्यवस्था। किससे? शैतान से, उसके राज्य से, उसकी बीमारियों से, उसके कलेशों से, श्राप से, गंदगी से, दुष्ट आत्माओं से, जादू टोनों से, कमजोरियों से। परमेश्वर ने कहा उस आजादी की सिद्ध व्यवस्था है सही नियम।
एक औरत ने वचन सुना, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा। घर गई, बोलने लगी, परमेश्वर मुझे बैलों की जोड़ी चाहिए। पहले दिन मांगी, दूसरे दिन मांगी, तीसरे दिन मांगी जोश के साथ, चौथे दिन थोड़ा जोश ठंडा करके, पांचवें दिन और ठंडा, सातवें दिन एक लाइन की प्रार्थना, प्रभु जी मुझे बैलों की जोड़ी चाहिए, आमीन। उसे लगा अब नहीं होगा। एक परमेश्वर का दास उसके घर आया और उसने कहा कि अब मैं प्रार्थना कर रहा हूँ और दो सांप देख रहा हूँ, उनके पेट बहुत बड़े बड़े हैं। क्या तू प्रभु से मांग रही थी कुछ ऐसा? क्योंकि मैं देख रहा हूँ कि जब तूने मांगना छोड़ दिया तो वो शैतान तेरी आशीष को खा गया। मेरे प्रियो, पवित्र बाइबल में जब हम दानियल की पुस्तक में पढ़ते हैं तो दानियल के पास स्वर्गदूत आया। उसने कहा, जब तूने उपवास प्रार्थना करनी शुरू किए थे तो पहले ही दिन परमेश्वर ने मुझे स्वर्ग से उत्तर देने के लिए भेज दिया था, लेकिन जब मैं तेरा उत्तर लेकर आ रहा था तो शैतान मुझे रोके रहा और मैं 21 दिन तक उसका सामना करता रहा। अब क्या है, विश्वासी मांग चुका है, परमेश्वर भेज चुका है, लेकिन पवित्र बाइबल कहती है रास्ते में शैतान उस आशीष को रोके रहता है ताकि उसके विश्वास को खराब कर सके कि प्रार्थना करने में कोई फायदा नहीं। परमेश्वर कहता है जो सिद्ध व्यवस्था पर ध्यान करता रहता है। आज आपको विश्वास है कि उसके कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूँ। कल अगर रिपोर्ट और खराब आती है और आप फिर परमेश्वर की उपस्थिति में जाएंगे और बोलेंगे नहीं, परमेश्वर तेरे पवित्र वचन में लिखा है तेरे कोड़े खाने से मैं चंगा हो चुका हूँ। आप फिर प्रार्थना करेंगे, आप वही उपवास करेंगे, आप उस वचन से लिपटे रहेंगे, आप अपने विश्वास को छोड़ेंगे नहीं। उसने कहा ये एक सिद्ध व्यवस्था है। सिद्ध व्यवस्था का मतलब होता है ऐसी व्यवस्था जो कभी भी फेल नहीं होती है और आपके जीवन में उत्तर आएगा ही आएगा। आमीन। पवित्र वचनों के अनुसार अंगीकार। सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इस वचन के लिए मैं आपका धन्यवाद करती हूँ और परमेश्वर मैं अंगीकार करती हूँ कि मैं आपकी सिद्ध व्यवस्था पर ध्यान लगाए रहूंगी और वचन को सुनकर भूलूंगी नहीं, उस पर चलूंगी, निरंतर सिद्ध प्रार्थना में बनी रहूंगी। प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और सामर्थी नाम में हम मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन। आज के इस पवित्र वचन के पढ़े और सुने जाने के द्वारा परमेश्वर आप सबको बहुतायत से आशीषित करे। सबको जय मसीह की।